नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मैंने माली भैया को बुलाया है और गर्मियाँ स्टार्ट होने से पहले मेरे garden में जितने भी परमानेंट पौधे हैं उन सबको मुझे रिपोर्ट कराना है, क्योंकि कुछ तो रूट बॉन्ड हो रहे हैं और कुछ तो ठीक हालत में है, पर फिर भी अच्छा न्यूट्रिशन उनमें मिल जाएगा तो पूरे साल ये अच्छे से फ्लावरिंग करेंगे और अच्छी सी ग्रोथ पकड़ेंगे। तो कोई धारदार चीज़ लेकर गमले के चारों तरफ से ऐसी जगह बना लेंगे जिससे कि पौधा आराम से बाहर निकल जाए रूट बॉन्ड के साथ साथ। और इस तरह से कोई भी धारदार चाकू या आरी टाइप कोई भी चीज़ आपके पास हो तो गमले से ऐसे निकाल दें, क्योंकि खोद के धीरे धीरे निकालने में तो बहुत टाइम वेस्ट होता है। इस तरह से चारों तरफ से अगर हल्का कर देंगे तो प्लांट रूट के साथ बाहर निकल आता है। इस तरह से देखिए, ये मैंने इनसे करा लिया है, भैया ने कर दिया है, और ऊपर खींचेंगे तो प्लांट देखिए पूरा का पूरा जैसे गमले का शेप है वैसे ही बाहर निकल गया है। रूट इसमें बहुत ज़्यादा हो गई हैं चारों तरफ से, नीचे भी रूट्स बहुत अच्छी, आधी तो शायद टूट गई हैं, गमले में ही रह गई हैं। तो इनको रिपोर्ट करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि ये मौसम इतना सुटेबल है कि कोई भी प्लांट ख़राब नहीं होगा, मरेगा नहीं। क्योंकि आगे जो आने वाली गर्मियां हैं ना, उसमें अगर ये काम करेंगे तो प्लांट चलने के बहुत कम चांसेस रहते हैं, गर्मी बर्दाश्त नहीं कर पाती हैं अगर रूट्स खुल जाती हैं तो। तो ये मौसम बहुत अच्छा है। अगर आपके भी परमानेंट पौधे कई साल से गमले में लगे हुए हैं, उसी गमले में ऊपर से तो मिट्टी की गुड़ाई करके खाद अलग-अलग डालते रहते हैं समय-समय पर, पर अगर पूरी मिट्टी अगर अच्छे से चेंज हो जाए ना तो फिर उसकी ग्रोथ और उसकी डेवलपमेंट और अच्छी हो जाती है। मैंने ये गोबर की खाद मंगवा ली है एक बोरी, और इसमें डीएपी वगैरह सब मिला लिया है। तो पूरे गमले को अच्छे से साफ़ कर लेंगे, ड्रेनेज होल को चेक कर लेंगे कि छेद होना चाहिए, वरना इसमें छेद के बाहर भी रूट सब निकल निकलने लगी थी। तो इसका मतलब है कि इसको तो रिपोर्ट करना बहुत ज़रूरी है। तो जितनी भी सूखी जो जड़ें इसकी निकली हैं उन्हीं को फिर से गमले में ड्रेनेज होल के ऊपर एक ठीकरी रख के वो जड़ें सारी हैं इसी में डाल देंगे, जिससे कि ये कंपोस्ट समय के साथ साथ बन जाएंगी। और जितनी भी एक्स्ट्रा जड़ें हैं किनारे किनारे से बिना मतलब डर के आप ये काम कर सकते हैं। मिट्टी भी निकाल दीजिए, जो बंधी हुई मिट्टी है, रूट्स को फैलने के लिए जगह मिलनी चाहिए। और बस ये ध्यान रखना है कि जहाँ से पौधा निकला है मेन स्टेम जो होती है उसको छेड़ना नहीं है। नीचे मैंने ये गोबर ये, मतलब केले के छिलके और पूजा के फूल हैं, ये मैं रख लेती हूँ सुखाकर, और जो भी पौधे ट्रांसप्लांट करना होता है ये नीचे डाल देते हैं। और केले के छिलके में तो वैसे भी इतना ज़्यादा पोटेशियम होता है जो फ्लावरिंग प्लांट के लिए बहुत अच्छा होता है। ये इस मिट्टी गोबर की खाद है पूरी एक बोरी मंगवा लिया है, उसमें मैंने डीएपी और पोटाश मिलाकर तैयार कर लिया। थोड़ा सा फंजीसाइड और नीम खली भी मिला दिया है कि जिससे कि अगर ज़्यादा कभी एक्स्ट्रा पानी हो जाए तो फंगस से ये पौधा मेरा ख़राब नहीं हो।
इस तरह से एक सूखे छिलकों की एक लेयर और मिट्टी उतनी डालनी है कि पौधा इसमें आ जाए और ऊपर से लगभग दो तीन इंच की जगह खाली होनी चाहिए कि पानी उसमें रहे, मिट्टी मतलब खाद और मिट्टी बाहर ना निकले, ओवरफ्लो नहीं हो पानी, जिससे कि न्यूट्रिशन सारा बह जाएगा। प्लांट को अच्छे से रख देंगे, स्टेबल करके रख देंगे। उसके लिए जितनी भी गैप है चारों तरफ से अच्छे से दबा दबा के मिट्टी को भर देंगे तो प्लांट स्टेबल हो जाएगा। और फिर ऊपर से, वैसे तो इस मिट्टी में पूरी तरह से खाद मिली है, एक मुट्ठी अलग से ऊपर से डाल देंगे, फिर मिट्टी की एक लेयर चढ़ा देंगे, जिससे कि पानी से धीरे धीरे न्यूट्रिशन जड़ों को मिलता रहेगा और प्लांट आगे बढ़ता जाएगा। तो कैसा लगा मेरा वीडियो? अगर थोड़ा सा भी लाइक, थोड़ा सा भी पसंद आया हो तो इसको लाइक करिएगा। जो भी मेरे चैनल में न्यू आए हैं सब्सक्राइब ज़रूर करके जाइएगा। इस तरह से देखिए भैया ने बहुत अच्छे से से खुरपी से ठोक ठोक के मिट्टी को दबा दिया है और प्लांट इस तरह से स्टेबल हो गया है। और फिर पानी डाल देंगे। ये अभी शाम का समय है, रात भर की ठंडक मिल जाएगी तो प्लांट अपने आप को सरवाइव कर जाएगा, कोई शौक नहीं लगेगा। और शौक लगता भी है तो दो तीन दिन में वो ठीक भी हो जाते हैं, क्योंकि ये परमानेंट पौधे हैं, ये कभी ख़राब नहीं होते हैं। बस थोड़ा सा सावधानी रखनी है कि तेज़ धूप से इनको दो तीन दिन बचाना है, ऐसी जगह पे रखना है कि इनको सिर्फ ब्राइट लाइट मिले और तेज़ धूप ना मिले। और चारों तरफ से ऐसे इनको दबा दिया है। चलिए मिलते हैं फिर किसी नए वीडियो के साथ।